अलो स्टूदेंस, वेल्कम बैक तो मैं चैनल, इंग्लिश एडुकेशन विद अनरस्टेडिंग आज के आभी तुमाने इंग्लिश एन एकडम बेसिक जीनिस्टा शेखावो सेंटेंस काके बोले और सेंटेंस कोई प्रोका आज मैं आपलोगों सिखावाँगा इंग्लिश के एकडम जो बेसिक चीज है वक्य किसे कहते हैं, सेंटेंस किसे कहते हैं और ये कितने प्रकर का है, ये मैं आज आपलोगों को सिखावाँगा What is a sentence? A sentence काके बोले? A sentence is a word और a group of words that makes a complete sense एक्टा बाग्जक एक्टा सब्दो एक्टा सब्दो बा एक्गुच्चो सब्दो जेटा की करे एक्टा complete माने अर्थोपुल्णो माने भोजे गयालो इक मास्ठेबा subject एड़ा प्रेडिकेट एक्टे की ठाग्ते होई एक्टा उब्देश्चों माने subject अर्बिदे हो बोजा गालो, इट मास्थ्याबा वर्ड, एक्टा क्रिया ठाकते होए, इच अले स्थास्वी दा क्यापिटल लेका, आज सब्समाई की बारकोटा शुगु हाए, एक्टा क्यापिटल लेतार गिए, बोजा गालो, एक्जामल देखो, गो, सिट डाउन, स्टेंड़, डोंट सिट डाउन, ताले आमी, एक्टा क्यों थागले, यू, अंडास्टूड, एक्टेर पेशी जडी टूराल होए, ताले, यू, सिट डाउन, माने, जडा थागले, तादर क्या मी पोजची, बोजे गालो, स्टेंडबर खेतो होताई, डोंट टॉकिन दा क्लास, यू ता इसे नतुन देखेंगे, जब एक कैपिटल लेटर से शुरू होगा, एक्जम्बल देखिये, गो, sit down, stand up, don't talk in the class, ये एक, एक ही वर्ड है, ठीक है, लेकिन जब मैं बोलूंगा और किसी न भी बोलेगा, समने जो रहेगा, उसे ही तो कहेगा न, तो you जो है understood, sit down, you, ये भी understood, stand up, you understood, don't talk in the class, you understood, you ना बोलने से भी हम लोगों को पता चाहिएगा, हम लोग समझ जाएगे, क्लास में टीचा लोग जब कहते है के, stand up, अता, सब को कह रहे है, सभी खाड़ा होगे, ठीक है, अगर एक स्टुडेन रहेगा तो, वो एक ही खाड़ा होगा, क्योंकि, ये यू भी, singular भी हो सकता है, plural भी हो सकता है, ठीक है, येबाद देखो, types of sentences, बाग को को कोई प्रो का अक नमबो टेक्रार आइसरिव, दू नमबो इंतनर इंतररेटिव, तिन नमबो इंपरेटिव चार अप्रेटिव पाच एक्स्काई रूल बो, वो सकता है, इच्छैनं वो मह रोग Arms, जे बाख को, को एक को एक्रार्ण प्रो का कैम वे बोलबो, इच्छैन इतमें लाए ब इच अलोज एंच विदा फुल स्टाप अर इता डिकलाइटिप सेंटेंस रा स्टेशे की तरा फुल स्टाप ठाका चाही। कोड़ा प्वेश्चिन मातना फुल स्टाप बोजया कलोँ एक्सम्पल तैको, दा सुन राइस इन दा इस्टू जो पूर्गो दीके उटे एक्सम्पल गरी कहोओ, फुल स्टाप शेखि भालो व्योजेश्णू ढरी पे लिए क्सम्थी जोवे प्रश्णा पेच्वे वहें प्रश्णा क्वेश्णा आउ यह क्राइए, प्राइऑ टेसे न देखेस, थेटा हीज़ा झाइज़ा, अ निया क्ना क्रोष्ना करावाई, क्वेस्टेन मां, इस यो फदर एक होम नाओ, तुमार बाबा की आपनों बाड़ीता आछे ने, क्वेस्टेन मां, दू यू प्रेफर टी और कफी, तुमी चाना कफी मेशी, पॉशन दो करो, क्वेस्टेन मां, होजे करो, इम्पेरेटिव, इट एक्स्प्रेसे से कमायन जोर करा रिक्वेस्ट, एटा कुना एकता आदेश, बा उनुरोद जोखन बोझाय, तुमने इटा इंपरेटिव सेंदेस होई है, it means to give an order or to make a request to someone, एर माने हच्चे, कवके कुना आदेश करा पकुना, और अदेश करा बाकुना, बाकुना अनुरोद करा शिटेन हें गला इंप एक्जामबल, प्लीज गो एंड फेच माई बैग, दया कोने तुमी गिया मार बैटर निये शो, ताल एटा आपी ताकी की अनुरोद कोची, तानों की एक्षाने प्लीज आचे, रिक्रेस्ट कोची, डोंट मेक एनी नाइस दिया, एक्षाने कोना आज बस्वाब्दो कोरो एक्षाने कोनों वीश बाकोनों प्राफ्टो न भाईच्छा, शेवला अप्रा, मने शेवला बुझाए, एटा माने होच्चे कावग्या मी ता सक्सेस हो जो नामी वीश कोर्ची, बा करो, शुस्तो ता कावणा जो नामी प्रेय कोर्ची, शेटा युखे जाए, अप्टे युखे जाए, आटा यह वाँ चाक्री पार, एक्स्लेमेटोरी, इचेटा युखे शेटा युख्राईस, सुड़ा युख्राइस, श्रॉज और सॉनें फिलिग, एटा बुझाए, इटा मुझा शेटा बुझाए, श्रॉज पीला युख्राईस, वाठा होग्या बुझ सब्सक्राइज बाकोन सब्सक्राइज वड़कोनेक्टा अबे एमोशन जिना पूजाए शेड़ा होते बने इच में भी बोद जॉयफूल और सौरफूल दुखेरो होते पारे अनुदेरो होते पारे एग्जाम्पल, अलास, शी जूओल मने आयो शया ने जवी टो नइ अब दोस्टा डवटो सब्सक्राइज आप इच बेहां दोस्क्राइज खेरो तो, गोड़कोनेस अनुदेरो चेरो अनुदेरो बोलिशा फुर्णीक्टी आनुदे पारे कोना सब्सक्राइज सफ गांड Types of sentence, कितने प्रकर का है, 5 प्रकर का है, declarative or assertive, interrogative, imperative, operative, exclamatory, declarative or assertive sentence किसे कहते है, it expresses a declaration or assertion, it means that the sentence is giving an information, मतलब कोई भाकिया किसी information जब देता है, टीक है, उसे हम लोब declarative or assertive कहते है, कुछ भी कहते है, कोई question नहीं है, टीक है, ऐसे कुछ जब कहते है, कोई information देता है, उसे हम लोब declarative or assertive कहते है, it always ends with a full stop, हट टाइम जब खतम होगा है, इसके बाद यह full stop आएगा, question mark करने से sentence change हो जागा, exclamation mark करने से sentence change हो जागा, तो यह simply यह full stop से खतम होता है, example, the sun rises in the east, ठीक है, she is a beautiful girl, वह बहुती सुन्दर लड़की है, the baby is crying, बच्चा है रो रहा है, देखो, इधार, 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 खतम होने के बाद यह लोग कुछ जब लगा है, it asks a question and ends with a question mark, यह प्रशनज जब होता है, कोई बाकिया है, और अंत में जब वो question mark रहता है, तो उसने हम लोग कहता है, Intervenive sentence, example, where do you stay, तुम कहां रहते हो, question mark, is your father at home, तुम्हारे पिताजी घर पे है अभी, question mark, do you prefer tea or coffee, बतल चाही या कफी काँसा तुम पसंद करते हो, यह भी question mark है, imperative sentence, it expresses a command order request, जब कोई आदेश या अनुलोध समझाते है, वो है imperative sentence, it means to give an order or to make a request to someone, इसका मतलब है, किसी को कोई order देना या कोई request करना, यह है imperative sentence, example, please go and fetch my bag, थोड़ा जाके मेरा बैग लेके आओना, यह जो है, मैं please लिखा या, मतलब मैं अनुलोध कर रहा हूं, don't make any noise, या कोई आवाज मत करो, यह हो गया, क्या order हो गया, या comment हो गया, number three, never tell a lie, जूट मत ब prayer, it means to wish someone success, और pray for someone, जब कोई वाक्या है, कोई wish, इच्छा या कोई प्रात्ना समझाता है, इसका मतलब किसी का success होने के लिए, तरक की के लिए, आगे बढ़ने के लिए, हम लोग जब wish करते है, या किसी का, मतलब कोई disease है, तो यह थीक नहीं है, जब हम लोग प्रे करते है, जल्दी ठीक हो जाने के लिए, वो जब सम्झाता है, तो वो हो जाएगा, अप्टेडिक सेटेंस, May God grant him long life, भगवान उसे लंडी उमात दे, भगवान से हम लोग प्रात्ना कर रहा है, यह हो गया prayer, I wish him to get a good job, मैं उसे wish कर रहा हूं, उसे अच्छा नकरी मिले, तो यह हो ग और sorrowful, मतलब, जब कोई भाक्या है, कोई अस्चरिया, या कोई दूख, अच्छानक, कोई feelings, इसके बारे में बोलेगा, तो ओच हो जाएगा, एक्सक्लेमरी सेटेंस, इसका मतलब क्या है, कोई surprise या sudden emotion, अच्छानक, जो मतलब अनुभूती है, वो दूखी भी हो सकता है, हम अनुख सकते है, याँ भी हम लग लिख सकते है, धिक है, गुर्रा आछेटेंस, वो दूख, इतना खूस हो जाते है, हम लोग एफ, हम लोग जीत गाय hey, हम लोग जीत गया है, गुर्रा, एक देख, तो ईहार लिख जाए , तो अच्छानक, घुर्रा असा गुर्रा, आ र करेचो आर वीडियो ना तुम्रा तुम्रा तुम्हादे बोंदुदेश्चा दे शेयर कोरवे चैनलेंट टाइखणों जाना सब्सक्राइब कोरवे जाते हमार परेफ वीडियो गोला तुम्हा पेते बाड़ु